स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे Cryogenics के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो समझिए एक पूरा फील्ड है और इस फील्ड का हम लोग एक ओवरव्यू लेने की कोशिश करते हैं। तो ये फील्ड है ठंडा यानी कि कूल। तो यहाँ पे ये समझिए ये इंजीनियरिंग का एक डिपार्टमेंट होता है जो बहुत लो टेम्परेचर पे काम करता है। ये कितना लो जाता है इसे मतलब, अ, साइंटिफिक, अ, जर्नल्स में अगर आप पढ़ाई करेंगे तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्केल माना जाता है केल्विन को, इसीलिए डिग्री केल्विन नहीं लगाया जाता, केल्विन सबसे इंपॉर्टेंट है, इसीलिए जीरो केल्विन एब्सोल्यूट जीरो है, उसमें नेगेटिव नहीं होता है। और उसका मतलब डिग्री के बीच का गैप जो है, यानी कि एक यूनिट से दूसरे यूनिट का गैप कितना है, वो एग्जैक्टली डिग्री सेल्सियस जितना होता है। गैप जो फ़ारेनहाइट में वो थोड़ा कम बेसी गैप होता है, लेकिन सेल्सियस पे है। और, अ, मतलब यही समझिए सेल्सियस का स्केल लिया, उसको जीरो को जीरो पे शिफ्ट कर दिया, तो नेगेटिव टेम्परेचर नहीं होता। तो इसीलिए अगर आप कोई भी गैस उसके बारे में पढ़ेंगे जनरली केल्विन में लिखा जाएगा टेम्परेचर कि मतलब कितने केल्विन में बॉयल करता है। इसीलिए सुपर कंडक्टर को में एक तो technology है जिसे हम लोग कहते हैं वार्म टेम्परेचर सुपर कंडक्टर, तो या high temperature super conductor, high temperature super conductor, जबकि Liquid Nitrogen चाहिए क्योंकि वो केल्विन में नापा जाता है, जबकि पुराने सुपर कंडक्टर्स होते थे मतलब जीरो केल्विन के आसपास जाना पड़ता था, मतलब थ्री फोर केल्विन में काम चलता था, लिक्विड हीलियम चाहिए थी उस सब के लिए। तो यहाँ पे समझिए बहुत लो टेम्परेचर के बारे में बात करें, यानी कि इसका स्टार्टिंग रेंज, यानी कि आप Cryogenics बोल सकते हैं, उसका अराउंड माइनस, ये समझिए 150 डिग्री सेल्सियस पे बात कर रहे हैं। यानी कि जो आप ड्राई आइस देखते हैं वो बहुत ठंडा होता है, लेकिन वो Cryogenics टेक्निकली नहीं है। लोग कह सकते हैं क्योंकि ऑब्वियसली आपको सेफ्टी तो लेना पड़ेगा, उसके साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते, बर्फ़ नहीं है कि आप हाथ पे गिरेगा तो दिक्कत होगा, वो हाथ को बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है अगर हाथ पे लग गया तो। और मतलब अगर फ़ारेनहाइट में नापना चाहते हैं तो minus two hundred and forty three degree Fahrenheit बहुत ठंडा होता है। मतलब ये अलग दुनिया है, इस दुनिया में चीज़ बदल जाती है। जैसे कि आपका जो स्टील जैसा बम बम चीज़ है वो कांच के तरह टूट जाता है, फिर आपका गुलाब जो है जो एकदम सॉफ्ट पटली जैसा वो कांच जैसा फूट सकता है, और हवा पानी में बदल जाता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये अलग दुनिया है, आम दुनिया से इसका कोई लेना देना नहीं है, और इसका टेम्परेचर बहुत नीचे चलता है। अब बात करते हैं इतना नीचे हम लोग उतारते हैं कैसे टेम्परेचर है। तो जनरली आप लोग जो भी रेफ्रिजरेटर देखते हैं या एयर कंडीशन देखते हैं वो सब चलता है नॉर्मल फेज चेंज Cooling पे चलता है। तो फेज चेंज Cooling जो है जनरली जो आम पब्लिक हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो जनरली माइनस फिफ्टी से नीचे नहीं जा सकता, और वो भी बहुत एक्सट्रीम केस है, माइनस फिफ्टी पे उतना इफिशिएंट नहीं रहेगा। तो क्रायो कूलर्स जो भी आप सुनते होंगे कि क्रायो कूलर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, जनरली क्रायो कूलर्स का मतलब होता है कि उसका जो कोल्ड पॉइंट है वो minus one fifty three degree Celsius से नीचे जा रहा है तो उसे क्रायो कूलर्स कहा जाएगा। और क्रायो कूलर्स को जनरली मतलब बहुत सारे डिजाइन हैं, बहुत अलग अलग मेथड इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन फेज चेंज की जगह पे कई बार उसमें आइडियल गैस लॉ का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि प्रेशर और वॉल्यूम का रिलेशनशिप को छेड़ा जाता है। तो आपको इस तरह का ग्राफ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे समझिए फेज चेंज में आप लोग इवेपोरेशन और, अ, मतलब ये समझिए बॉइलिंग और कंडेंसिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पे आप गैस लॉ का इस्तेमाल कर रहे हैं, तभी ये इतना नीचे जा सकता है। और वर्किंग गैस के तौर पे जनरली हीलियम ही इस्तेमाल किया जाता है, या कुछ कुछ केसेस में हाइड्रोजन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे किया क्या जा रहा है, आपको एक फंडामेंटल बेसिक लेवल पे फिजिक्स समझिए कि अगर कोई भी गैस आप लेते हैं, जैसे कि एक किलो गैस आप एक लीटर में रखे हुए हैं, ठीक है, और उसको रूम टेम्परेचर पे आप इक्वलाइज कर दिए कि वो रूम टेम्परेचर, ठीक है। अब आप उसको दबा के कंप्रेस कीजिए, जैसे आप उसे कंप्रेस करेंगे वो फेस चेंज नहीं होगा लेकिन गर्म हो जाएगा, क्योंकि आपने एनर्जी डाली, वो एनर्जी रेजिस्ट किया, वो उसका हाई टेम्परेचर हो गया। अब वो हॉट को अगर आप रेडिएट करने तक भैया तुम अपनी गर्मी बाहर निकाल दो, या आप उसे कूलेंट से भेजने के भैया तुम अपना गर्मी जो मैंने तुम्हारे पे ऐड किया उसे डंप कर दो, अब वो हो गया ठंडा। आपने कंप्रेस तो किया लेकिन उसका कंप्रेशन का जो दो इफेक्ट होना चाहिए, छोटा हो जाना वो अभी भी रह गया, लेकिन गर्म हो जाना वो गर्म को आपने हटा दिया, आपने गर्मी उससे निकाल दिया। अब जब उसे दोबारा एक्सपेंड करेंगे, यानी कि दोबारा उसे एक लीटर में एक्सपेंड करने देंगे, यानी आप मान लीजिए पहले एक लीटर से लेकर उसे आप आधा लीटर तक में कंप्रेस कर चुके थे, फिर आधा लीटर को दोबारा एक्सपेंड करेंगे एक लीटर में और गर्मी निकाल चुके हैं, तब वो Cooling करने लगेगा। यही आप वो ग्राफ देख रहे हैं। प्रेशर जो है, मतलब आप प्रेशर दबा के बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर भाग जाता है, टेम्परेचर भागने के बाद जब उसे दोबारा एक्सपेंड करते हैं टेम्परेचर नीचे गिर जाता है। यही पूरा लॉजिक यही है कि आप गैस को दबाए, कंप्रेस किया, उसमें गर्मी आ गई, वो गर्मी को आपने बाहर रिजेक्ट कर दिया। अब जब उसे आप दोबारा एक्सपेंड करेंगे, वॉल्यूम आप उसका दोबारा एक्सपेंड करेंगे, टेम्परेचर ड्रॉप कर जाएगा, क्योंकि एनर्जी आपने उसमें नेगेटिव कर दिया, क्योंकि ऑब्वियसली एनर्जी आपसे निकाल दिया। अब energy can not be created not destroyed, तो अब वो वापस बाहर के एनवायरनमेंट से एनर्जी खींचेगा ताकि अपना टेम्परेचर इक्विलिब्रियम पे ला सके। तो यही समझिए, प्रेशर और वॉल्यूम का रिलेशनशिप एकदम होता है। जैसे कि आप गैस में ये मतलब समझिए साइकिल का पंप में आप डालते हैं तो वो गर्म होता है ना, अब वही सोचिए कि उसको आप दबा पूरा जोर से गर्म कर दिया और एकदम ठंडा कर दिया उसको, मतलब बाहर का पानी से नॉर्मली उसको ठंडा कर दिया, जब आप दोबारा खींचेंगे वो जगह और ठंडा हो जाएगा, क्योंकि आपने गर्मी निकाल दिया था, लेकिन वॉल्यूम जो करती हो आप जब दोबारा एक्सपेंड कर रहे हैं है ही नहीं एनर्जी वही। और यहाँ पे फेस चेंज नहीं हो रहा, जैसे कि हमारे रेफ्रिजरेंट के केस में रेफ्रिजरेंट लिक्विड और गैस के फेस में जाते हैं, यहाँ फेस नहीं चेंज हो रहा है, फेस शुद्ध गैस पे है। और इसीलिए हीलियम जनरली इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि जितना लो टेम्परेचर आप जाना चाहते हैं, आप गैस इस्तेमाल कैसे करोगे कि अगर उतना लो चल जाता है कि लिक्विड केसेस में गैसेस बदलने लग जाएंगे तो कैसे काम चलेगा। मतलब आप नाइट्रोजन इस्तेमाल करते हैं Cryocooler में तो वो घूम फिर के तो, तो खुद ही फ्रीज कर जाएगा अगर ज़्यादा लो टेम्परेचर जाने लगेगा, इसीलिए हीलियम इस्तेमाल किया जाता है। और हीलियम के पास एक बड़ा यूनिक एबिलिटी है कि आप कुछ भी कर लीजिए हीलियम सॉलिड फ्रीज नहीं होगा, वो बहुत लड़ाई करता है, सॉलिड जाएगा ही नहीं, वो सॉलिड होगा ही नहीं। आप हाइड्रोजन कर लो, हीलियम नहीं सॉलिड होता है, इसीलिए उसे वर्किंग फ्लूइड के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि वो लिक्विड ही जाएगा सबसे वर्स्ट केस में, सॉलिड तो होना ही नहीं है। तो यही समझिए, जब आप कंप्रेस कर रहे हैं, कंप्रेस करके उसकी गर्मी को आप इजेक्ट कर दे रहे हो, भैया गर्मी निकाल दो। अब गर्मी निकाल दिया, उसमें नेगेटिव वॉइड आ गया, जब उसे दोबारा एक्सपैंड करते हैं वो फिर गर्मी खींच लेता है। लेकिन हाँ, ये बात समझिए, Cryocooler जनरली बहुत कम एनर्जी, एनर्जी एफिशिएंट होता है, यानी कि आप किसी भी जगह से एनर्जी निकाल रहे हैं वो कुछ वाट निकालेगा और कुछ किलो वाट इलेक्ट्रिकल बिजली खाएगा, रेशियो बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए हम लोग फेस Cooling इस्तेमाल करते हैं अपना रेफ्रिजरेटर में, क्योंकि तब उसमें होता है कि सी ओ पी आपको थ्री फोर मिल जाता है, जबकि यहाँ पे सी ओ पी बहुत कम आता है, बहुत ज़्यादा कम। तो यही समझिएगा, आप किलो वाट डाल रहे हो तो आप सोचेंगे एक दो लीटर हवा निकल जाएगा, नहीं वैसा नहीं होने वाला, एक दो मिली लीटर निकलेगा, बहुत एनर्जी खाता है Cooling करना। और जब भी आप एयर डिस्टिलेशन कॉलम देखते हैं, जहाँ पे मतलब हवा को ही लिक्विफाई किया जाता है ऑक्सीजन निकालने के लिए, नाइट्रोजन निकालने के लिए, उसमें यही गैस लॉ का इस्तेमाल किया जाता है कि गैस को पूरा कंप्रेस करते हैं, ठंडा करते हैं और फिर उसे एक्सपैंड करने दे दिया जाता है कि भैया तुम फैल जाओ इस जगह पे। और फैलने के दरमियान उसका टेम्परेचर ड्रॉप कर जाता है, ड्रॉप करने से वो लिक्विफाई हो जाता है, फिर उस लिक्विड को अलग से निकाल लिया जाता है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है कि यहाँ पे आप गैस लॉ का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब बात करते हैं इसे रखते कैसे, क्योंकि नॉर्मल रखेंगे तो ये हो जाएगा। तो यहाँ पे समझिए नॉर्मल मेटल इसको नहीं मैनेज कर सकता। जितने भी आप आम मेटल देखते हैं सिवाय स्टेनलेस स्टील का एक दो एलॉय को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे मेटल कांच की तरह चकनाचूर हो जाएंगे। ये समझना बहुत ज़रूरी है। जनरली मतलब Cryogenic Liquid Nitrogen में ही, और लिक्विड अगर बहुत नीचे जा रहे हैं आप, यानी जैसे लिक्विड हाइड्रोजन या लिक्विड हीलियम के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो सबको स्टोर करना और फजीयत है, क्योंकि बहुत सारा मेटल है जो Liquid Nitrogen संभाल ले, बहुत कम ही मेटल है जो लिक्विड हाइड्रोजन का टेम्परेचर तक संभाल सकता है। तो खास तौर का मेटल अलॉय लेना पड़ेगा। और दूसरा एक समस्या है कि जब आप इतना ज़्यादा ग्रेडियंट बना दिए, यानी कि धरती का टेम्परेचर केल्विन में देखेंगे तो टू हंड्रेड केल्विन है, आपने ऑलमोस्ट समझिए वन टू टू केल्विन तक उतार दिया टेम्परेचर किसी चीज़ का, जैसे लिक्विड हीलियम का हाइड्रोजन के केसेस में, तो इतना ज़्यादा टेम्परेचर ग्रेडियंट है कि कोई भी इंसुलेटर इसे जनरली रोक ही नहीं पाएगा, मतलब एनर्जी ट्रांसफर कर ही जाएगी, बाहर के एनवायरनमेंट से अंदर घुस ही जाएगा। तो वो हीट फ्लो को रोकना कि मतलब एनर्जी अंदर ना घुसे, ये लगभग नामुमकिन होता है। तो उसी केसेस में हम लोग वैक्यूम फ्लास्क का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इसके सिवा और कोई सिस्टम है ही नहीं, आप कोई ऐसा इंसुलेटर नहीं बना सकते जो उसको रख सके। तो बोलोगे ये स्पेस शटल में तो इंसुलेटर लगाया गया था, वो सिर्फ धीमा करने के लिए रहता था, इसीलिए लॉन्च से सिर्फ कुछ सेकंड पहले उसको भरा जाता था, क्योंकि भर के छोड़ देंगे वो सीधे बॉयल ऑफ कर जाएगा, एकदम भरते रहो। और उसमें वेंट ऑफ भी था कि जो बॉयल होकर निकलते जा रहा है उसको कलेक्ट करते जाओ। तो ये समझना बहुत जरूरी था कि लम आप रख के छोड़ नहीं सकते, सिर्फ वैक्यूम फ्लास्क वो भी बहुत देर तक नहीं रख पाएगा, क्योंकि ग्रेडियंट आपने बहुत ज़्यादा कर दिया ना, मतलब बाहर मान लीजिए पचास डिग्री सेल्सियस है और आपने एक जगह minus two hundred degree Celsius कर दिया, गर्मी बहुत जोर से अंदर घुसना चाहता है, एकदम जोर लगा के घुसना चाहता है, तो कोई भी इंसुलेटर नहीं संभाल पाएगा। थोड़ा देर आप कर लेगा, थोड़ा स्लो जरूर कर देगा, लेकिन मतलब रोक पाना लगभग नामुमकिन है। तो इसी कारण से वैक्यूम फ्लास्क में ही करना पड़ता है और कस्टम एलॉय इस्तेमाल करना होता है, यानी ये मेटलर्जी का एक पूरा डिपार्टमेंट है जो आपको बताएगा भैया क्रायोजेनिक कैसे हैंडल करना है, क्योंकि नॉर्मल स्टील स्टील पे अगर आप माइनस फिफ्टी तक कर देते हैं ज़्यादा नुकसान नहीं होने वाला, थोड़ा सा ब्रिटल जरूर होगा। जैसे कि अलास्का में जो गाड़ी उड़ी बेची जा रही है, जो मिलिट्री व्हीकल्स हैं, उनको थोड़ा टेस्टिंग की जाती है कि भैया उतना लो टेम्परेचर पर संभाल सकते हो कि नहीं। खासतौर पर रबड़ वाले के लिए वो बहुत सीरियस पड़ता है, रबड़ ऐसे टूट जाता है। तो समझना चाहिए कस्टम एलॉय इस्तेमाल किया जाएगा और वैक्यूम फ्लास्क किया जाएगा। लेकिन उसके बाद भी आप यहाँ पे बात करो क्रायोजेनिक लिक्विड का, जैसे मान लीजिए आप Liquid Nitrogen का बात करें, वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंड कर सकता है, यानी कि अराउंड एक लीटर सात सौ लीटर तक एक्सपेंड कर सकता है जब उसका टेम्परेचर रूम टेम्परेचर आ जाए, बॉयल नहीं कर रहा हूँ, रूम टेम्परेचर आ जाए, तो वो इतना डेंजरस होता है, यानी प्रेशर बहुत बिल्ड होता है। तो सारे सिस्टम जो बनाए जाएंगे उसमें हमेशा प्रेशर वेंट दिया जाएगा। सेफ्टी, ये मतलब यही बोला क्रायोजेनिक का मतलब ये नहीं होता सिर्फ ठंडा करना, फिर उसको मैनेज करना, हैंडल करना सेफली कि कोई बूम ना हो जाए, ये बहुत सीरियस बात होता है। और जनरली जहाँ बड़े-बड़े टैंक्स लगाए जाते हैं उसमें बॉयल ऑफ होगा ही, कितना धीमा ज़रूर होगा लेकिन होगा। तो जनरली अगर बहुत लंबा Storage करना रहता है तो उसमें Cryocooler लगा दिया जाता है कि वो उसको धीरे-धीरे मेंटेन करता रहता है। जैसे कि मान लीजिए बॉयल ऑफ का अगर एक लीटर बॉयल हो रहा है पर दिन में और आप दो लीटर बनाने वाला सिस्टम लगा दिए तो वो पंप धीरे-धीरे उसको मतलब बॉयल ऑफ को ऑलमोस्ट रोक देता है, लेकिन कॉन्सिक्वेंस है कि एनर्जी वो खाता रहेगा। एलपीजी सिलेंडर जैसा नहीं है कि आपने बना के रख दिया तो वो लगभग आ, मतलब पच्चीस साल तक लीक नहीं करता है, मतलब करता है बहुत थोड़ा करता है, और वाल्व एकदम अच्छा से सील किया गया है तब तो एकदम कुछ होना ही नहीं। ऐसा क्रायोजेनिक में नहीं किया जा सकता, कोई भी ऐसा टैंक नहीं बनता है। जनरली सब में प्रेशर रिलीफ वेंट देने पड़ते हैं और सबको लॉन्ग टर्म से स्टेबिलिटी के लिए क्रायोकूलर्स देना पड़ता है।
तो ये समझिए Storage भी इसका बहुत तिगड़ है, इसीलिए सारे रॉकेट को लॉन्च से पहले ही फ्यूल किया जाता है और लॉन्च करो काम खत्म, और स्क्रब करना है फिर से वो सारे गैसेस निकाल दो, उसका कुछ होप किया नहीं जा सकता। तो ये बहुत अलग लेवल का समस्या है, इसीलिए बोला Cryogenics एक पूरी इंजीनियरिंग फील्ड मानी जाती है कि आपको हर एक चीज़ का आना चाहिए कि भैया कैसे इसे हैंडल करते हैं, कैसे इसे मैनेज करते हैं, कैसे इसे ट्रांसपोर्ट करते हैं। सिर्फ नहीं कि मैंने ठंडा कर लिया Cryogenics हो गया, आपको मैनेजमेंट भी आना चाहिए। अब बात करते हैं इतना तिगड़म चीज़ का कोई इस्तेमाल है? हाँ इसका इस्तेमाल है। कितना इस्तेमाल है? हर एक फील्ड में इस्तेमाल है। मतलब मैं खाने का बात करूँ, वैक्सीन्स के बारे में बात करूँ, मेडिकल science के बारे में बात करूँ, रॉकेटरी के बारे में बात करूँ, सवाल ही नहीं। मतलब यहाँ कोई ऐसा फील्ड है ही नहीं इस दुनिया में जिसमें Cryogenics का इस्तेमाल दाएं बाएं ना करके ना हो। तो ये समझिए, इवन समझिए मेटलर्जी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये समझिए मेडिकल, मेडिकल केसेस में जो अभी हम लोग इंडिया को बहुत जल्दी पता चला कि लिक्विड ऑक्सीजन ही ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कंप्रेस्ड ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं किया जाता। जनरली आप हॉस्पिटल में देखते होंगे तो कंप्रेस्ड ऑक्सीजन का ही टैंक आता है, तो लिक्विड में क्यों ट्रांसपोर्ट करते हैं? क्योंकि इफिशियंट रहता है। क्योंकि अगर वॉल, मतलब समझिए कैपेसिटी देखें, जैसे मान लीजिए फाइव किलोग्राम ऑफ ऑक्सीजन अगर आप ट्रांसफर करना चाहते हैं, फाइव किलोग्राम लिक्विड में ज़्यादा जगह नहीं खाएगा, कंप्रेस में बहुत जगह खाएगा। तो इसीलिए लिक्विड में ट्रांसपोर्ट किया जाता है, यानी कि एयर डिस्टिलेशन से, और वो लिक्विड स्टेट में ही बनाया गया है तो उसे बॉईल करने का कोई फायदा नहीं है, तो उसे लिक्विड में ही रख के ट्रांसफर किया जाता है। तो जितना भी ऑक्सीजन प्लांट मेकिंग प्लांट है वो सब लिक्विड ऑक्सीजन बनाएंगे, वो सीधे दे देंगे। फिर आ, मतलब जनरली समझिए ये कहिए पॉइंट ऑफ कंजम्पशन जो हो वहाँ पे एक बॉयलर होगा। और बॉयलर कुछ खास नहीं होता है, मतलब रूम टेम्परेचर उसके लिए बॉइलिंग होता है। तो बॉयलर में सिर्फ एक रेडिएटर रहता है जो मतलब वो गर्मी मतलब एम्बियंट टेम्परेचर को लिक्विड ऑक्सीजन में डालता है, फिर उसे हाई प्रेशर गैस में बदल देता है। हाई प्रेशर को स्टोर किया जाता है टैंक में और ये मतलब आपको मरीज को दिया जाता है। तो इसीलिए ट्रांसपोर्ट के लिए लिक्विड ऑक्सीजन करना जरूरी है। और प्लस एमआरआई सबसे कोल्ड जाता है। एमआरआई मशीन में जो मेन मैग्नेट है वो सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट होता है। अभी तक मुझे समझ में नहीं आया कि क्यों अभी तक इसमें कोई वार्म टेम्परेचर सुपर कंडक्टर नहीं इस्तेमाल करते। जनरली इसमें लोग यही इस्तेमाल, लिक्विड हीलियम इस्तेमाल करते हैं, यानी पुराना वाला सुपर कंडक्टर। हो सकता है मेडिकल technology है, जनरली लोग छेड़खानी नहीं करना चाहते या सिग्नेचर नहीं मैच कर रहा होगा, लेकिन एमआरआई सीधा सीधा लिक्विड हीलियम पे चलता है। मतलब अगर उसका लिक्विड हीलियम बॉयल ऑफ कर गया, और इसीलिए आप देखिए जहाँ एमआरआई रहता है उसके आगे पीछे एक रूम रहेगा, थोड़ा सा अगर आप अगल बगल देखेंगे बिल्डिंग में आपको दिखेगा हीलियम रूम करके। मैंने भी देखा था एक हॉस्पिटल में जहाँ मेरा ही हो रहा था एमआरआई मशीन, <laughs> हीलियम रूम था, तो वो समझिए वो हीलियम को टॉप अप करते रहना पड़ता है। Liquid Nitrogen से अगर बदल दिया जाएगा तो Liquid Nitrogen बहुत सस्ता है, तो एमआरआई मशीन ज़्यादा जगह लगाना भी पॉसिबल हो जाएगा। देखिए आने वाले जनरेशन में उसको कोई क्रैक कर पाता है कि नहीं, लेकिन अभी एमआरआई सीधा सीधा Cryogenics, दोनों ही Cryogenics है। फिर एनर्जी के केस में जैसे कि अभी रशिया क्या बेच रहा है दुनिया को, गैस बेच रहा है। कैसे बेच रहा है? गैस के तौर पे नहीं, वो बहुत बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंट होगा। तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस को जनरली लिक्विफाई किया जाता है, मतलब ज़मीन से गैस फॉर्मेट में निकलता है, उसे आप कंप्रेस करते हो, फिर लिक्विफाई करते हो, तब उसे आप टैंकर में भरते हो, फिर उसे आप देश को बेचते हो, भैया ये यूरोप तुम इतना खाओ, ये इंडिया तुम इतना खाओ, ये चाइना तुम इतना खाओ, ऐसे करके दिया जाता है। तो एनर्जी ट्रांसपोर्ट भी यही होता है। और इसका बड़ा भाई आप लोग अभी देख रहे होंगे कि इंडिया में काफ़ी कोशिश की जा रही है कि कुछ कुछ जगह पे सीएनजी लगाए जा रहे हैं और कुछ कुछ जगह पे एलएनजी लगाई जा रही है गाड़ी में सीधे सीधे, मतलब generally LNG as a transfer medium के तौर पे इस्तेमाल किया जाता था कि मतलब रशिया ने बेचा, हमने खरीद लिया एलएनजी, फिर उसे आप एक्सपेंड करके अपना टैंक्स में भर रहे हैं या उसे प्रोसेस एक्स्ट्रा किया जा रहा है।
जो करना करो। तो एनर्जी ट्रांसफर भी पूरी तरह से लिक्विड पे चलता है। स्पेस के बारे में तो बात ही नहीं करना, क्योंकि आप कुछ भी कर लो, आप किरोसिन भी इस्तेमाल करो तो भी घूम फिर के आपको लिक्विड ऑक्सीडाइजर चाहिए, यानी कि लिक्विड ऑक्सीजन चाहिए, तो बिना Cryogenics के होना नहीं है। फ्यूल में भी, और पहले तो था कि किरोसिन पे सब लोग जाना चाह रहे थे, आर पी वन जिसे कहते हैं, अब वो भी समझ में आ गया उसमें उतना जान नहीं है, मतलब बहुत सुट क्रिएट करता है, बहुत डर्टी फ्यूल है टेक्निकली, इंजन की बैंड बजा देता है, तो रीयूजेबल सिस्टम में वो कोई नहीं इस्तेमाल करना चाहता। तो अब सब लोग मीथेन में जाने लग रहे हैं, इसीलिए मतलब स्टारशिप भी पूरी तरह से मीथेन पे, और जितने भी अपकमिंग ये हैं क्या बोलते हैं स्टार्टअप्स हैं, सब मीथेन पे जा रहे हैं, सस्ता भी पड़ता है। तो इसमें इस्तेमाल के मामले में इसका इस्तेमाल मैं गिनाते गिनाते थक जाऊंगा, लेकिन इसका इस्तेमाल कभी खत्म नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिवीजन है science का, जो मतलब आम पब्लिक के टच में नहीं रहता, लेकिन हर पब्लिक का लाइफ इससे गुजरता है। आप खुद ही सोच लेना कितने लोगों का एमआरआई मशीन हुआ है, कितने लोगों को ऑक्सीजन दिया गया है, कितने लोग गैस इस्तेमाल करते हैं घर में, कितने लोग मतलब सैटेलाइट से लाइफ चलता है, सब तो बिना लिक्विड ऑक्सीजन के तो होना ही नहीं है। और आज के टाइम में तो बिना लिक्विड हाइड्रोजन या लिक्विड मीथेन के होना नहीं है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, इसका इस्तेमाल हर एक जगह होता है। तो बात करते हैं भविष्य में क्या होने वाला है इसके बारे में। तो ये समझिए कि अभी ये काफ़ी रिसर्च चल रहा है कि पावर प्लांट जो बन रहा है, कोल जो है, कोल में बहुत एनर्जी है। हम लोग कितना भी तिगड़म कर ले उतना ज़्यादा एनर्जी कहीं और से नहीं लेगा, और प्लस हमारे पास वो सिस्टम है, बनना चुका है, तो क्यों ना कोल का जो एग्जॉस्ट है उसी से कार्बन डाइऑक्साइड निकाले, उसमें इतनी एनर्जी है, मतलब कोल बर्न करने में इतनी एनर्जी निकलती है कि अगर आप उसका एग्जॉस्ट प्रोडक्ट को आप ये कर देते हो, रिमूव करते हो, उसमें भी एनर्जी डालनी ही पड़ेगी क्योंकि आपने निकाल लिया है एनर्जी, आप उसको कंडेंस करते हो तो भी आपका बहुत ज़्यादा लॉस नहीं होगा, मतलब आप काफ़ी कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल सकते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड स्टोर करने का सबसे बेस्ट टेम्परेचर क्या होता है? सॉलिड आइस, यानी ड्राई आइस। और अगर आप उतना लो कर देते हैं तो सारे पोल्यूटेंट्स भी खत्म हो जाते हैं, क्योंकि भले लोग कार्बन डाइऑक्साइड को सीरियसली लें चाहे नहीं लें, नॉक्स एमिशन को लोग सीरियसली लेते हैं, क्योंकि सीधे ऊपर चले जाएंगे आसपास रहने पे, और मतलब वो महकता भी है, मतलब लाइक लिटरली आपका सिर दुखने लगेगा, मतलब वो ऐसा चीज़ है जो डॉक्टर्स लिटरली सीरियसली लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड पॉइजनिंग थर्टीन परसेंट के बाद होता है, नॉक्स पॉइजनिंग ये सब बहुत नीचे ही लो टेम्परेचर में आपको ऊपर पहुंचाने लगेगा। तो एक कंपनी इस पर प्रोजेक्ट पर काम कर रही है, मैंने नीचे वीडियो दी है कि वो फ्लू गैस लेते हैं, यानी कि जो एग्जॉस्ट निकल रहा है बॉयलर बर्नर से, उसे सीधा कंडेंस कर देता है माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे। माइनस फिफ्टी पे ऑलमोस्ट सारा चीज़ ठंडा हो जाता है। जो सबसे मेन कंपोनेंट है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, वो सीधे ड्राई आइस में बदल जाता है। फिर उसे आप समुद्र के नीचे डुबा सकते हैं। तो बोलेंगे मिक्स नहीं हो जाएगा? नहीं होगा, क्योंकि अगर आप ड्राई आइस फॉर्मेट पे डालें, मतलब पत्थर के तौर पे डालें नीचे, तो सी का प्रेशर इतना ज़्यादा है कि वो चेंज नहीं कर पाएगा, फेज में अटक जाएगा, वो चेंज नहीं हो पाएगा, प्रेशर इतना ज़्यादा है समुद्र के नीचे में, तो वहाँ पर रख सकते हो। प्लस पानी है तो भूकंप भूकंप आने में ऐसा नहीं होगा कि क्रैक्स फॉर्म होगा, तो वो किया जा सकता है। सी ओ टू स्टोर करने का ये मैंने सबसे मतलब प्रैक्टिकल देखा, क्योंकि बहुत सारे सपने तो बहुत दिखाते हैं लेकिन कोई भी इकोनॉमिकली वायबल नहीं होता। ये पावर प्लांट भी हो रहा है, यानी जहाँ से हम प्रदूषण कर रहे हैं वहीं साफ कर दे रहे हैं, तो ये मुझे अच्छा लगा। प्लस रॉकेट के मामले में तो घूम फिर के बताया कि जो भी कंट्री सॉलिड पे टाइम वेस्ट करेगी वो गोल गोल घूमेगी, जैसे कि इसरो। जब तक ढंग से Cryogenic इंजन्स नहीं बनाए जाते आप ढंग से कुछ नहीं कर सकते। तो सीधा सीधा जैसे स्टारशिप के बारे में बात करें तो कैसे चल रहा है स्टारशिप, सीधा सीधा क्रायोजेनिक पे ही चल रहा है। फिर एलएनजी ट्रांजिशन फ्यूल के तौर पे ये मैंने बताया कि गवर्नमेंट काफ़ी जगह पे पेट्रोलियम डीजल को छोड़ के घुसना चाहती है गैस पे। कारण ये है कि उससे जो पर यूनिट एनर्जी निकलती है वो यूनिट एनर्जी में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम होती है, यानी कि आप एक किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड लॉन्च करने की जगह पे आप सिर्फ आधा किलोग्राम करेंगे। और अभी हम लोग ट्रांजिशन फ्यूल के बारे में काफ़ी रिसर्च कर रहे हैं, कारण ये है कि सबको पता है कि आने वाले टाइम में कुछ दूसरा हो जाएगा, चाहे वो इलेक्ट्रिक हो, चाहे वो ई हाईवे हो, चाहे कुछ भी हो।
या हाइड्रोजन ही हो। बात है कि अभी वहाँ नहीं है, और अगर अभी से कोई स-, मतलब स-, ये नहीं किए, ब्लीडिंग स्टॉप नहीं किए तो लटक जाएंगे। जैसे होता है ना मेडिकल, आप डॉक्टर आपको लेता है हॉस्पिटल में तो तुरंत जो ऑन the spot किया जा सकता है वो कर देता है, ताकि आप हॉस्प-, मतलब समझ रहे हैं, ऑपरेटिंग चेंबर जाने तक तो बचे रहें। तो हम लोग को भी वही करना है कि ट्रांजिशन फ्यूल पे मतलब काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा। तो एल एन जी के केस में गवर्नमेंट भी सीरियस है, इंडिया भी सीरियस है, और नीचे मैंने टाटा का दे दिया जो लोग एल एन जी ट्रक के बारे में काम कर रहे हैं और मतलब मार्केट में मिल रहा है, और मतलब वो कोरलिम, आ, स्वर्णिम चतुर्भुज में वो लगाना चाहते हैं ताकि स्वर्णिम चतुर्भुज में जितना लॉन्ग हॉल ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है ट्रक के बेसिस पे वो सब इस्तेमाल किया जा सके। फिर fusion energy, अब fusion energy होगा कि नहीं I don't know, मुझे लगता तो नहीं कि मेरे जीते जी होगा ये, क्योंकि जितना मैं इस पर खुदाई कर रहा हूँ उतना ज़्यादा ही पता चल रहा है कि बस हवा पे उड़ रहे हैं। मतलब हो सकता है ये ऑलमोस्ट ऐसा चीज़ है ना, फिजिक्स मना नहीं कर रहा है, इंजीनियरिंग बोल रहा है भाई हमसे नहीं होगा। अब देखिए काफ़ी लोग कोशिश कर रहे हैं, इसमें भी अब कोशिश किया जा रहा है कि नया डिज़ाइन का, आ, हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर को इस्तेमाल करेंगे, लेकिन उसे लिक्विड हीलियम पर रखेंगे ताकि मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बहुत हाई रख सकें। घूम फिर के ये मैग्नेट ही है, अगर आपका मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बम बम रहेगा, यानी कई टेस्ला के बारे में बात कर रहे हैं, कई टेस्ला करें आप, जैसे एम आर आई देखते हो उसमें लिखा रहता है ना वन, अ, वन पॉइंट फोर टेस्ला का है, टू टेस्ला का है, ऐसे लिखा रहता है, ये सब बहुत हाई टेस्ला तक जाता है। तो अगर बहुत हाई टेस्ला का बना पाते हैं तभी जाके प्लाज्मा को कंटेन कर पाएंगे, रोक पाएंगे, कंटेन कर पाएंगे, तब उसमें फ्यूजन अच्छे से होगा। अभी तक किसी ने क्रैक नहीं किया है, अभी तक ये जो आप देख रहे हैं ये काम कर रहा है, fusion भी कर रहा है, बस ये नेगेटिव है, यानी कि आपने दस गीगावाट की एनर्जी डाली प्लांट में, ये एक दो गीगावाट का हीट दिया, तो कोई काम का है नहीं। आपको पावर फैक्टर चाहिए, कई power factor, break even factor बहुत हाई चाहिए, यानी चार सौ या पाँच सौ चाहिए कि मतलब जैसे आप समझिए ना, गाड़ी आप स्टार्ट करते हो तो स्टार्टर मोटर कितना बिजली खाता है, लेकिन उसका जब स्टार्ट हो जाता है इंजन फिर तो कोई लोड नहीं लेता ना, वही वाला बात है। अभी हम लोग सिर्फ स्टार्टर मोटर घुमा रहे हैं, मेन इंजन स्टार्ट ही नहीं हो रहा है। तो देखिए ये, और ये फ्यूजन तभी हो सकता है, वही कंट्री कर सकती है जिसको अच्छे से Cryogenics का अंडरस्टैंडिंग है, बिना Cryogenics के इस पर हाथ नहीं लगाया जा सकता। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन क्रायोजेनिक का एक, अ, ओवरव्यू देने के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे अच्छा लगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।